Hello everyone, welcome to Learnerbee. I am Shivani Chauhan. इस वीडियो में हम लोग देखेंगे Class7 hindi की बुक का Chapter 17 वीर कुवर सिंह। तो स्टार्ट करते हैं। और हाँ, अगर आप लोगों ने हमारा इंस्टा सॉरी इंस्टाग्राम पर तो हम लोग इतने एक्टिव है ही नहीं, सोच रहे हैं जल्दी से कुछ करेंगे उसका भी। टेलीग्राम का हमारा चैनल है Learner Bee के नाम से, ठीक है। तो Learner Bee के नाम से हमारा जो टेलीग्राम पे चैनल है ना, टेलीग्राम जैसे व्हाट्सएप का एक ऐप है ना, ऐसे ही टेलीग्राम भी है। टेलीग्राम पे भी मैसेजेस वगैरह हो जाते हैं, उस पर ग्रुप्स काफ़ी एफिशिएंट होते हैं। तो टेलीग्राम पे हमने Learner Bee के नाम से ग्रुप बनाया है। अगर आप टेलीग्राम पे हैं तो Learner Bee सर्च करेंगे तो आपको सीधा मिल जाएगा, उसको जा करके आप लोग ज्वाइन कर लीजिए। उसमें मैं बहुत कुछ शेयर करती रहती हूँ, तो वो फिर आप देख सकते हैं। तो उसको टेलीग्राम के चैनल को ज़रूर ज्वाइन करिएगा, लिंक प्रोवाइड कर दूंगी मैं कमेंट बॉक्स में। नहीं प्रोवाइड कर पाई अगर इनकेस जल्दी तो आप लोग प्लीज़ जा करके उस पर सर्च कर लीजिए। स्टार्ट करते हैं। आपने सुभद्रा कुमारी चौहान की कविता झांसी की रानी छठी कक्षा में पढ़ी होगी। तो सिक्स्थ क्लास में झांसी की रानी कविता जो कि सुभद्रा कुमारी चौहान ने लिखी थी, वो बहुत ही अच्छी, खूब लड़ी मर्दानी, वो तो झांसी वाली रानी थी, आजकल गूगल का ऐड भी आ रहा है। हाँ, तो इस कविता में ठाकुर कुंवर सिंह का नाम भी आया है। आपको कविता की पंक्तियाँ याद आ रही होंगी, एक बार फिर से इन पंक्तियों को पढ़िए। इस स्वतंत्रता महायज्ञ में कई वीरवर आए काम, नाना धंधुपूत तांतिया चतुर अजीमुल्ला सरनाम। अहमद शाह मौलवी ठाकुर कुंवर सिंह सैनिक अभिराम, भारत के इतिहास गगन में अमर रहें जिसके नाम। तो ये अलग अलग लोगों के नाम हैं जिन्होंने भारत की पहली स्वतंत्रता की लड़ाई में हिस्सा लिया था। तो यहाँ स्वतंत्रता संग्राम में उसी कुंवर सिंह के बारे में जानकारी दी जा रही है। सन 1857 के व्यापक सशस्त्र विद्रोह ने भारत में ब्रिटिश शासन की जड़ों को हिला दिया था। तो 1857 में जो हुआ था फर्स्ट वॉर ऑफ इंडिपेंडेंस, आज़ादी की पहली लड़ाई जिसे कहते हैं, जिसमें रानी लक्ष्मीबाई ने भी इसी लड़ाई में भाग लिया था। तो इसमें जो कुंवर सिंह थे इनके बारे में भी आता है। तो भारत में ब्रिटिश शासन ने जिस दमन नीति को आरंभ किया उसके विरुद्ध विद्रोह शुरू हो गया था। तो दमन नीति मतलब सप्रेस करने वाली जो नीति थी उसके खिलाफ काफ़ी ज़्यादा लोगों उसके खिलाफ बोलना शुरू कर दिया था लोगों ने। मार्च 1857 में बैरकपुर में अंग्रेज़ों के विरुद्ध बगावत करने पर मंगल पांडे को 8 अप्रैल 1857 को फांसी दे दी गई थी। तो बैरकपुर में 1857 में मार्च वाले टाइम में जो मंगल पांडे था उसने अपने ऑफिसर की बात नहीं मानी थी, तो उनको जो है फांसी की सज़ा दे दी थी। 10 मई 1857 को मेरठ में भारतीय सैनिकों ने ब्रिटिश अधिकारियों के विरुद्ध आंदोलन किया और सीधे दिल्ली की ओर कूच कर गए। तो ये एट्थ क्लास की हिस्ट्री में भी आप इसके बारे में सब कुछ पढ़ेंगे। तो 10 मई 1857 को मेरठ पहुंच गए बहुत सारे सैनिक और एक तरह से धावा बोल दिया अंग्रेजी सरकार पर। दिल्ली में तैनात सैनिकों के साथ मिलकर 11 मई को उन्होंने दिल्ली पर कब्जा कर लिया और अंतिम मुगल शासक बहादुर शाह जफर को भारत का शासक घोषित कर दिया। तो किसने घोषित कर दिया शासक? सैनिकों ने कहा कि जो अब हमारे किंग हैं, शासक का मतलब होता है किंग, राजा, अब हमारे राजा ये अंग्रेज वंग्रेज नहीं हैं, इनको नहीं मान रहे हम, हम बहादुर शाह जफर को अपना राजा मानते हैं।
यह विद्रोह जंगल की आग की भांति दूर दूर तक फैल गया। तो जैसे जंगल में एक, एक जगह आग लगती है तो बहुत ही दूर तक फैल जाती है, इसी तरह से ये 1857 की जो क्रांति थी, जो विद्रोह था अंग्रेजी सरकार के खिलाफ, ये बहुत बुरी तरीके से फैल गया। कई महीनों तक उत्तरी और मध्य भारत के विस्तृत भूभाग पर विद्रोहियों का कब्जा रहा। तो बहुत सारे भाग पर नॉर्थ इंडिया में, सेंट्रल इंडिया में जो रिवॉल्यूशनरीज थे, जिन्होंने अंग्रेजी के हुकूमत के खिलाफ आंदोलन किया था, इनका कब्जा रहा बहुत सारे एरिया पे बहुत लंबे टाइम तक। दिल्ली के अतिरिक्त जहां अत्यधिक भीषण युद्ध हुआ वे केंद्र थे कानपुर, लखनऊ, बरेली, बुंदेलखंड और आग, आ, आरा। तो इन जगहों पर दिल्ली के अलावा बहुत ज़्यादा अच्छा खूब विद्रोह हुआ था। इसके साथ ही देश के अन्य कई भागों में भी स्थानीय विद्रोह हुए। विद्रोह के मुख्य नेताओं में नाना साहेब, तात्या टोपे, बख्त खान, अजीमुल्ला खान, रानी लक्ष्मीबाई, बेगम हजरत महल, कुंवर सिंह, मौलवी अहमदुल्ला और बहादुर खान और राव तुलाराम थे। तो रानी लक्ष्मीबाई के अलावा भी बहुत सारे थे। ये सारे के सारे नाम हमें यहाँ पर दिए गए हैं। इन्होंने भी इस आंदोलन में भाग लिया था। ये बेगम हजरत महल का फोटो है। 1857 का आंदोलन स्वतंत्रता प्राप्ति की दिशा में एक दृढ़ कदम था। आगे चलकर जिस राष्ट्रीय एकता और आंदोलन की नींव पड़ी, उसकी आधार भूमि को निर्मित करने का काम 1857 के आंदोलन ने किया। तो आगे जाकर के जो नेशनलिस्ट मूवमेंट था कि भाई अंग्रेज़ों को देश से बाहर निकालना है, उसकी जो नींव पड़ी थी ना, जो शुरुआत हुई थी, वो हुई थी 1857 से। भारत में सांप्रदायिक सद्भाव को बढ़ाने की दिशा में भी इस आंदोलन का विशेष महत्व है। सांप्रदायिक सद्भाव का मतलब होता है कम्युनल हार्मनी, मतलब एक अलग अलग धर्मों के लोगों ने साथ मिलकर यहाँ पर लड़ाई करी थी। जैसे कि अहमदुल्ला खान हो गए तो रानी लक्ष्मीबाई, हिंदू मुस्लिम हर धर्म के लोगों ने साथ मिलकर के अंग्रेजों के खिलाफ लड़ाई लड़ी थी 1857 में। 1857 के आंदोलन में वीर कुंवर सिंह का नाम कई दृष्टियों से उल्लेखनीय है। तो कई तरीके से वीर कुंवर सिंह के बारे में हमें जानना ज़रूरी है। कुंवर सिंह जैसे वयोवृद्ध व्यक्ति ने, मतलब काफ़ी बूढ़े थे वो, ब्रिटिश शासन के खिलाफ बहादुरी के साथ युद्ध किया। अपनी बड़ी उम्र के बावजूद भी उन्होंने काफ़ी डट के अंग्रेजों का सामना किया था। वीर कुंवर सिंह के बचपन के बारे में बहुत अधिक जानकारी नहीं मिलती। कहा जाता है कुंवर सिंह का जन्म बिहार में शाहबाद जिले के जगदीशपुर में सन 1782 में हुआ। तो कुंवर सिंह का जो जन्म है वो शाहबाद जिले में जगदीशपुर में हुआ था। उनके पिता का नाम साहबजादा सिंह और माता का नाम पंचरतन कुंवर था। इसके उनके पिता साहबजादा सिंह जगदीशपुर रियासत के ज़मींदार थे, परंतु उनको अपनी ज़मींदारी हासिल करने में बहुत संघर्ष करना पड़ा। तो वीर कुंवर सिंह कौन थे? ज़मींदार थे एक।
तो पहले क्या होता था ना कि पहले तो पुराने ज़माने में अंग्रेज़ों के आने से पहले तो जो ज़मींदार का बेटा ज़मींदार बन जाता था, पर अंग्रेज़ों ने इस चीज़ को हटा दिया और कहा कि जो ज़्यादा पैसा हमें देगा हम उसको ज़मींदार बना देंगे। तो पारिवारिक उलझनों के कारण कुंवर सिंह के पिता बचपन में उनकी ठीक से देखभाल नहीं कर सके। जगदीशपुर लौटने के बाद ही कुंवर सिंह की पढ़ाई लिखाई की ठीक से व्यवस्था कर पाए। तो जगदीशपुर जब वो वापस गए कुंवर सिंह, तभी उन्होंने अच्छे से पढ़ाई लिखाई शुरू करी। कुंवर सिंह के पिता वीर होने के साथ साथ स्वाभिमानी और उदार स्वभाव के व्यक्ति थे। स्वाभिमानी थे उनके पिता और उदार थे। उनके व्यक्तित्व का प्रभाव कुंवर सिंह पर भी पड़ा। कुंवर सिंह की शिक्षा दीक्षा की व्यवस्था उनके पिता ने घर पर ही की, मतलब उनकी पढ़ाई लिखाई स्कूलिंग घर पे ही थी। वहीं उन्होंने हिंदी, संस्कृत, फारसी सीखी, परंतु पढ़ने लिखने से अधिक उनका मन घुड़सवारी, तलवारबाजी और कुश्ती लड़ने में था। तो पढ़ने लिखने में उनका मन इतना नहीं था, हॉर्स राइडिंग में, तलवारबाजी में, कुश्ती में इनका काफ़ी मन था। बाबू कुंवर सिंह ने अपने पिता की मृत्यु के बाद सन 1827 में अपनी रियासत की जिम्मेदारी संभाली। उन दिनों ब्रिटिश हुकूमत का अत्याचार चरम सीमा पर था। तो 1857 में जब इन्होंने अपनी रियासत की जिम्मेदारी संभाली तो बहुत ही भयंकर परेशानी परेशान करते थे अंग्रेज़। उन दिनों ब्रिटिश हुकूमत का अत्याचार चरम सीमा पर था। इससे लोगों में ब्रिटिश हुकूमत के खिलाफ भयंकर असंतोष उत्पन्न हो रहा था। भयंकर असंतोष मतलब लोग बिल्कुल पसंद ही नहीं करते थे उन लोगों को, अंग्रेज़ों को। कृषि, उद्योग और व्यापार तो बुरा हाल था ही, रजवाड़ों के राज दरबार भी समाप्त हो गए थे। भारतीयों को अपने ही देश में महत्वपूर्ण और ऊंची नौकरियों से वंचित कर दिया गया था। तो रजवाड़े जो राजा महाराजा थे उनकी भी बहुत बुरी हालत थी। भारत भारतीय जो थे उनको अपने ही देश में मतलब अच्छी नौकरियाँ नहीं मिल पा रही थी। अब इससे ब्रिटिश सत्ता के विरोधी विरुद्ध देशव्यापी संघर्ष की स्थिति बन गई थी। तो भाई हमारे देश के लोगों को अच्छी नौकरियाँ नहीं मिल रही, जो राजा थे अब उनकी भी कुछ नहीं चलती थी, तो अंग्रेज़ों के खिलाफ गुस्सा तो पूरे देश में था। ऐसी स्थिति में कुंवर सिंह ने ब्रिटिश हुकूमत से लोहा लेने का संकल्प किया। तो लोहा लेने का मतलब ब्रिटिश हुकूमत के खिलाफ लड़ने का इन्होंने संकल्प किया कुंवर सिंह ने। जगदीशपुर के जंगलों में बसुरिया बाबा नाम से प्रसिद्ध एक संत रहते थे। उन्होंने ही कुंवर सिंह में देशभक्ति एवं स्वाधीनता की भावना उत्पन्न की थी। उन्होंने बनारस, मथुरा, कानपुर, लखनऊ आदि स्थानों पर जाकर विद्रोह की सक्रिय योजनाएं बनाई। वे 1845 से 1846 तक काफ़ी सक्रिय रहे और गुप्त ढंग से ब्रिटिश हुकूमत के खिलाफ विद्रोह की योजना बनाते रहे। तो किस तरीके से एक बांसुरिया बाबा योजनाएं बनाते रहते थे। उन्होंने बिहार के प्रसिद्ध सोनपुर मेले में अपनी गुप्त बैठकों की योजना के लिए चुना। सोनपुर के मेले को एशिया का सबसे बड़ा पशु मेला माना जाता है। तो ये भी इंपॉर्टेंट है कि सबसे बड़ा पशु मेला एशिया का सोनपुर में लगता है। यह मेला कार्तिक पूर्णिमा के अवसर पर लगता है। यह हाथियों के क्रय विक्रय मतलब हाथियों की खरीद बेच के लिए भी विख्यात है, हाथी भी बिकते हैं यहाँ। ऐसी ऐतिहासिक मेले में उन दिनों स्वाधीनता के लिए लोग एकत्र होकर क्रांति के बारे में योजना बनाते थे। तो अलग अलग जो बड़े बड़े फंक्शंस होते थे ना, उसमें जो अंग्रेज़ों के खिलाफ योजनाएं बनाई जाती थी ऐसे उसमें।
फंक्शंस में। 25 जुलाई 1857 को दानापुर की सैनिक टुकड़ी ने विद्रोह कर दिया और सैनिक सोन नदी पार कर आरा की ओर चल पड़े। तो 1857 में वहाँ की भी सैनिक टुकड़ी जो थी वो दानापुर की, उन्होंने विद्रोह कर दिया अंग्रेज़ों के खिलाफ और वो नदी पार करके आरा पहुँच गए। कुंवर सिंह ने से उनका संपर्क पहले से ही था। यह मुक्ति वाहिनी के सभी बागी सैनिकों ने कुंवर सिंह का जयघोष करते हुए आरा पहुंचकर जेल में सलाख जेल की सलाखें तोड़ दी और कैदियों को आज़ाद कर दिया। तो मुक्ति वाहिनी मतलब एक आर्मी, छोटी सी आर्मी की टुकड़ी थी, उन्होंने इनका साथ दिया कुंवर सिंह का, उनको जानते ही थे और जो अंग्रेज़ों ने जिन लोगों को जेलों में बंद कर रखा था उनको छुड़वा दिया। जुलाई 27 जुलाई 1857 को कुंवर सिंह ने आरा पर विजय प्राप्त की। तो 1857 27 जुलाई को इन्होंने आरा जीत लिया कुंवर सिंह ने। सिपाहियों ने उन्हें फौजी सलामी दी। यदि यद्यपि कुंवर सिंह बूढ़े हो चले थे, परंतु वह बूढ़ा शूरवीर इस अवस्था में भी युद्ध के लिए तत्पर हो गया और आरा क्रांति का महत्वपूर्ण केंद्र बन गया। तो आरा जो है इन्होंने अंग्रेज़ों से मुक्त करा दिया था कुछ समय के लिए और इस जगह पर काफ़ी अच्छा मतलब केंद्र बन गया अंग्रेज़ों के खिलाफ। दानापुर और आरा की इस लड़ाई की ज्वाला बिहार में सर्वत्र व्याप्त हो गई। मतलब दानापुर और आरा में जो हुआ था, ये अंग्रेज़ों के खिलाफ लड़ाई हुई थी, बिहार में बहुत ज़्यादा ये सब फैल गया। लेकिन देशी सैनिकों में अनुशासन की कमी, स्थानीय ज़मींदारों का अंग्रेज़ों का सहयोग करना और आधुनिकतम शस्त्रों की कमी के कारण जगदीशपुर का पतन रोका न जा सका। तेरह अगस्त को जगदीशपुर में कुंवर सिंह की सेना अंग्रेज़ों से परास्त हो गई, किंतु इससे वीर कुंवर सिंह का आत्मबल टूटा नहीं और वे भावी संग्राम की योजना बनाने में तत्पर हो गए। तो देखिए क्या था, हम लोग लड़ने के लिए तो तैयार हो गए थे, मगर ना ही हमारे पास इतनी अच्छी बंदूकें थी, ना ही हमारी जो आर्मी थी, मतलब लोग थे वो कोई डिसिप्लिन से काम करते थे, ना ही कोई प्लानिंग करते थे। ऐसे बस दूधा मारो और बिना किसी प्लानिंग के क्या करना है क्या नहीं करना है कुछ डिसाइड ही नहीं होता था। और अंग्रेज़ बहुत अच्छे से डिसीजन लेते थे, तो इस वजह से बहुत सारे हम लोग फिर हार गए थे उनसे। तो वीर कुंवर सिंह भी एक जगह हारे, बट फिर भी उन्होंने हिम्मत नहीं हारी और आगे दूसरी क्रांति की योजना बनाने लगे। वे क्रांति के अन्य संचालक नेताओं से मिलकर इस आज़ादी की लड़ाई को आगे बढ़ाना चाहते थे। कुंवर सिंह सासाराम से मिर्ज़ापुर होते हुए रावा, इसमें ना नाम बड़े सारे हैं, आपको याद करने पड़ेंगे, रीवा, कालपी, कानपुर एवं लखनऊ तक गए। तो काफ़ी सारी जगह ये गए अपनी क्रांति के संदेश को लेकर के। लखनऊ में शांति नहीं थी, इसलिए बाबू कुंवर सिंह ने आजमगढ़ की ओर प्रस्थान किया। तो लखनऊ में काफ़ी गड़बड़ें चल रही थी, तो वे आजमगढ़ आजमगढ़ चले गए। उन्होंने आज़ादी की इस आग को बराबर जलाए रखा। उनकी वीरता की कीर्ति पूरे उत्तर भारत में फैल गई। कुंवर सिंह की इस विजय यात्रा से अंग्रेज़ों के होश उड़ गए। कई स्थानों के सैनिक एवं राजा कुंवर सिंह की अधीनता में लड़े।
तो जहाँ जहाँ ये जा रहे थे, ये सबको मोटिवेट कर रहे थे कि भाई अंग्रेज़ों के खिलाफ लड़ो, तो अंग्रेज़ भी बड़े परेशान हो गए थे इनसे। तो जहाँ जहाँ जाते थे कि चाहे राजा हो, लोग हों, इनके अंडर सब लड़ाई करने को तैयार हो जाते थे। उनकी यह आज़ादी की यात्रा आगे बढ़ती रही, लोग शामिल होते गए और उनकी अगुवाई में लड़ते रहे। इस प्रकार ग्वालियर, जबलपुर के सैनिकों के सहयोग से सफल सैन्य रणनीति का प्रदर्शन करते हुए वे लखनऊ पहुंच गए। फिर वो जबलपुर, ग्वालियर अलग अलग जगह होते हुए लखनऊ पहुंचे। आजमगढ़ की ओर जाने का उनका उद्देश्य था इलाहाबाद एवं बनारस पर आक्रमण कर शत्रुओं को पराजित करना और अंततः जगदीशपुर पर अधिकार करना। तो आजमगढ़ गए, फिर इलाहाबाद गए, बनारस गए, तो इन सब पे अधिकार करके फिर वो जगदीशपुर पर अपना कंट्रोल बनाना चाहते थे। अंग्रेज़ों और कुंवर सिंह की सेना के बीच घमासान युद्ध हुआ, तो इनका काफ़ी भयंकर युद्ध हुआ। उन्होंने 22 मार्च 1858 को आजमगढ़ पर कब्जा कर लिया। अंग्रेज़ों ने दोबारा आजमगढ़ पर आक्रमण किया। कुंवर सिंह ने एक बार फिर आजमगढ़ में अंग्रेज़ों को हराया, तो एक बार फिर हरा दिया अंग्रेज़ों को कुंवर सिंह ने आजमगढ़ में। इस प्रकार अंग्रेजी सेना को परास्त कर वीर कुंवर सिंह 23 अप्रैल 1858 को स्वाधीनता की विजय पताका फहराते हुए जगदीशपुर पहुंच गए। तो हरा करके अंग्रेज़ों को इन्होंने हरा दिया और जगदीशपुर फिर ये पहुंच गए। किंतु इस बूढ़े शेर को बहुत अधिक दिनों तक इस विजय का आनंद लेने का सौभाग्य ना मिला। इसी दिन विजय उत्सव मनाते हुए लोगों ने यूनियन जैक अंग्रेजों का झंडा उतारकर अपना झंडा फहराया। इसके तीन दिन बाद 26 अप्रैल 1858 को यह वीर इस संसार से विदा लेकर अपनी अमर कहानी छोड़ गया। मतलब इन्होंने क्योंकि एज भी हो गई थी और काफ़ी ज़्यादा घूमे थे, काफ़ी ज़्यादा लोगों को मोटिवेट करा था, काफ़ी जंगों में इन्होंने हिस्सा लिया था, तो ये सब करते करते जो है शरीर इनका थक गया और इनकी डेथ हो गई 26 अप्रैल 1858 को। स्वाधीनता सेनानी वीर कुंवर सिंह युद्ध कला में पूरी तरह कुशल थे। तो युद्ध कला मतलब काफ़ी अच्छे से आती थी इन्हें। छापामार युद्ध मतलब पीछे से गुरिल्ला वॉर, जैसे छुप छुप के फिर जैसे वो लोग आए तो एकदम उन पर अटैक कर देना, ये छापामार युद्ध होता है। छापामार युद्ध करने में उन्हें महारत हासिल थी। कुंवर सिंह के रण कौशल को अंग्रेजी सेना नायक समझने में पूर्णतः असमर्थ थे। वो रण कौशल मतलब कितना अच्छे से लड़ाई करते हैं वो अंग्रेज नहीं समझ पाते थे। दुश्मन को उनके सामने से या तो भागना पड़ता था या कट मरना पड़ता था। 1857 के स्वतंत्रता संग्राम में इन्होंने तलवार की जिस धार से अंग्रेजी सेना को मौत के घाट उतारा, उसकी चमक आज भी भारतीय इतिहास के पृष्ठों पर अंकित है। तो इन्होंने इतनी अच्छे से लड़ाई करी थी कि 1857 में जिस तरीके से इन्होंने अंग्रेज़ों के साथ लोहा लिया था, अंग्रेज़ों को कहते ना कि धूल चटाई थी जैसे, तो वो आज भी हम इतनी ग्लोरी है कि आज भी हम उनके बारे में पढ़ रहे हैं। उनकी बहादुरी के बारे में अनेक किस्से प्रचलित हैं। उनकी बहादुरी के बारे में बहुत सारे किस्से हम सुनते हैं। कहा जाता है कि एक बार वीर कुंवर सिंह को अपनी सेना के साथ गंगा पार करनी थी। अंग्रेजी सेना निरंतर उनका पीछा कर रही थी। वह कुंवर सिंह भी चतुर कम चतुर नहीं थे, मतलब एक बार उन्हें गंगा पार करनी थी और अंग्रेजी सरकार उनका पीछा कर रही थी, अंग्रेजी सेना, तो और ये भी चतुर थे काफ़ी कुंवर सिंह। उन्होंने अफवाह फैला दी कि वे अपनी सेना को बलिया के पास हाथियों पर चढ़ाकर पार करवाएंगे। फिर क्या था, अंग्रेजी सेनापति डगलस बहुत बड़ी सेना लेकर बलिया के निकट गंगा तट पर पहुंच गया और कुंवर सिंह की प्रतीक्षा करने लगा। तो इन्हें गंगा पार करनी थी तो अंग्रेजी सेना पीछे थी इनके, तो इन्होंने अफवाह फैला दी कि बलिया से गंगा पार करेंगे हाथियों पर। तो जो डगलस था वो वहाँ पहुँच गया। कुंवर सिंह ने बलिया से सात मील दूर शिवराजपुर नामक स्थान पर अपनी सेना को नाव से गंगा पार करा दी। तो नाव से इन्होंने गंगा पार करवा दी अपनी सेना को। जब डगलस को इस घटना की सूचना मिली तो वह भागते हुए शिवराजपुर पहुंचा, पर कुंवर सिंह की पूरी सेना गंगा पार कर चुकी थी। एक अंतिम नाव रह गई थी और कुंवर सिंह उसी पर सवार थे। अंग्रेज सेनापति डगलस को अच्छा मौका मिल गया। उन्होंने गोलियां बरसानी आरंभ कर दी। तब कुंवर सिंह के बाएं हाथ की कलाई को भेदती हुई एक गोली निकल गई। तो जब डगलस को पता लगा कि वो बलिया नहीं है, वो तो शिवराजपुर में है, तो वो पूरी सेना लेके पहुंच गया। तो सारी नाव जा चुकी थी, बट एक नाव जिसमें खुद कुंवर सिंह थे वही नाव बची थी और उनके हाथ में गोली लग गई। कुंवर सिंह को लगा कि अब हाथ तो बेकार हो ही गया है और गोली का जहर भी फैलेगा। उसी क्षण उन्होंने गंगा मैया की ओर भावपूर्ण नेत्रों से देखा और अपनी बाएं हाथ को काटकर गंगा मैया को अर्पित कर दिया। मतलब अपना हाथ ही काट दिया क्योंकि जहर फैल जाता ना फिर बंदूक से। कुंवर सिंह ने अपने तेजस्वी स्वर में कहा, हे गंगा मैया, अपने प्यारे की यह अकिंचन भेंट स्वीकार करो। मतलब अपना हाथ काट के नदी में बहा दिया। वीर कुंवर सिंह ने ब्रिटिश हुकूमत के साथ लोहा तो लिया ही, उन्होंने अनेक सामाजिक कार्य भी किए। आरा जिला स्कूल के लिए ज़मीन दान में दी, जिस पर स्कूल के भवन का निर्माण कराया गया। तो उन्होंने अंग्रेज़ों से भी लोहा लिया, अंग्रेज़ों को भी मात दी और इन्होंने सामाजिक कार्य भी किए, स्कूल के लिए इन्होंने जगह दी। कहा जाता है कि उनकी आर्थिक स्थिति बहुत अच्छी नहीं थी, फिर भी वे निर्धन व्यक्तियों की सहायता करते थे। उन्होंने अपने इलाके में अनेक सुविधाएं प्रदान की। उनमें से एक है आरा जगदीशपुर सड़क और आरा बलिया सड़क का निर्माण। तो उनकी कंडीशन ज़्यादा अच्छी नहीं थी, फाइनेंशियल ज़्यादा अमीर नहीं थे, फिर भी गरीब लोगों की हेल्प करते थे। इन्होंने आरा जगदीशपुर और आरा बलिया सड़क बनवाई। उस समय जल की पूर्ति के लिए लोग कुएं खुदवाते थे और तालाब बनवाते थे। वीर कुंवर सिंह ने अनेक कुएं खुदवाए और जलाशय भी बनाए। उन्होंने कुएं भी खुदवाए और जलाशय वगैरह भी काफ़ी बनवाए। कुंवर सिंह उदार एवं अत्यंत संवेदनशील व्यक्ति थे। इब्राहिम खां और किफ़ायत हुसैन उनकी सेना में उच्च पदों पर आसीन थे। तो उदार थे इब्राहिम खां और किफ़ायत हुसैन, इनकी सेना में अच्छी पोजीशंस पे थे। उनके यहाँ हिंदू और मुसलमानों के सभी त्यौहार एक साथ मिलकर मनाए जाते थे। उन्होंने पाठशालाएं और मकतब भी बनवाए। बाबू कुंवर सिंह की लोकप्रियता इतनी थी कि बिहार की कई लोक भाषाओं में उनकी प्रशस्त लोक गीतों के रूप में आज भी गाई जाती है। प्रशस्ति मतलब उनकी इतने ज़्यादा वो बिहार बलिया वाले रीजन में फेमस हैं कि आज भी उनकी तारीफ में गीत गाए जाते हैं। बिहार के प्रसिद्ध कवि मनोरंजन प्रसाद सिंह ने उनकी वीरता और शौर्य का वर्णन करते हुए लिखा है। मतलब मनोरंजन प्रताप सिंह ने उनकी वीरता, कितने वीर थे वो, ये सब बताते हुए लिखा है। चला गया यूं कुंवर अमरपुर, साहब से अब अरिदल जीत, उनका चित्र, उसका चित्र देखकर अब भी दुश्मन होते हैं भयभीत। वीर प्रवसनी भूमि धन्य वह, धन्य वीर वह धन्य अतीत, गाते थे गावेंगे हम हरदम उसकी जय का गीत। स्वतंत्रता का सैनिक था, आज़ादी का दीवाना था, सब कहते हैं कुंवर सिंह भी बड़ा वीर मर्दाना था। तो इसका ये मतलब है, देखिए कुंवर सिंह के बारे में है कि कुंवर सिंह के बारे में कहते हैं कि चला गया कुंवर सिंह अमरपुर, मतलब ऐसी जगह, ऐसी लेगेसी छोड़ गए हैं ना वो, कि वो पूरे देश में अमर हो गए हैं। और उनका चित्र देखकर आज भी दुश्मन जो है डर जाते हैं। और वो इतनी मतलब धन्य वीर हैं, वो इतने धन्य वीर हैं, देश की सेवा करी है कि आज भी उनकी गुणगान गाए जाते हैं, उनके गीत गाए जाते हैं। स्वतंत्रता के वो सैनिक रहे हैं, आज़ादी के दीवाने थे, देश को आज़ाद करना चाहते थे। और वीर कुंवर सिंह बहुत ही ज़्यादा मर्दाना थे, मतलब बहुत ज़्यादा ब्रेव थे। तो ये चैप्टर हम लोगों का हो गया है कंप्लीट। कैसा लगा वीडियो ज़रूर बताइए, अच्छा लगा तो लाइक करिए, चैनल को सब्सक्राइब करिए और अगर आप लोगों ने टेलीग्राम का ग्रुप ज्वाइन नहीं किया है तो ज़रूर ज्वाइन करिए उसको भी। Thank you.